हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे थायराइड के बारे में, JOINT PAIN के बारे में और थायराइड और JOINT PAIN में क्या संबंध है और क्यों लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। आजकल आपने देखा होगा कि थायराइड के बारे में हम बहुत सुन रहे हैं कि थायराइड की प्रॉब्लम हो गई, कोई मोटा हो गया, कोई पतला हो गया, किसी के हेयर फॉल हो गए और आ, किसी को कॉन्स्टिपेशन आ गया, किसी का वेट बढ़ गया, किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया। तो इस तरह की सारी चीज़ें हैं और हम लोग लगातार ये सुनते रहते हैं, लेकिन देखा जाता है कि फ़ीमेल की मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है, PCOD, PCOS, hair fall, constipation होना, सडनली फैट बढ़ जाना, फैटी लीवर का होना, फिर आ, कुछ आपके आ, दूसरे भी सिम्टम्स हो सकते हैं कि जो थायराइड आने पे होंगे। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियरली एक बात समझाना चाहता हूँ कि thyroid are two types, hypothyroidism and hyperthyroidism. इसका मतलब ये है क्लियरली कि थायराइड का ज़्यादा प्रोडक्शन होना और थायराइड का कम प्रोडक्शन होना बॉडी में। यदि आपकी बॉडी में थायराइड का कम प्रोडक्शन हो रहा है तो फिर आपको obesity, metabolic symptoms, PCOD, PCOS, menstrual cycle का प्रॉब्लम, JOINT PAIN, ये सब आएंगे। और यदि आपको प्रोडक्शन ज़्यादा है तो आप पतले रहेंगे, आपकी लंबाई अच्छी होगी, लेकिन आपको भूख कम लगेगी, आपको खाना कम लगेगा, आपका वेट नहीं बढ़ेगा, आपको ठंड ज़्यादा लगेगी और आप बहुत ही थिन, पतले और कमज़ोर रहेंगे। तो इन दोनों बेसिक कंडीशंस में हमें फ़र्क पैदा करने की आवश्यकता है। यदि आप बहुत ज़्यादा पतले हैं, आपको भूख कम लगती है, वज़न घट रहा है, आपको आप डिप्रेशन फेस कर रहे हैं, आप नींद में डिस्टर्बेंस फेस कर रहे हैं, तो फिर आपको हाइपरथायराइडिज्म हो सकता है। तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको कुछ कॉमन सिम्टम्स हैं जो बताना चाहता हूँ थायराइड के बारे में। सबसे पहला सिम्टम्स है कि आपको कॉन्स्टिपेशन आ जाता है या फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल में प्रॉब्लम हो जाती है, हेयर फॉल, स्किन का ड्राई होना, मूड ऑफ होना, depression, anxiety, sleeping disturbance, morning में joint में स्टिफनेस, JOINT PAIN. सो ये सारे सिम्टम्स आप देखेंगे। लेकिन इसके साथ साथ कुछ क्लिनिकल लेवल पर भी कुछ चेंज आता है, तो अब हम हम उसको क्लिनिकल लेवल के जो चेंज है उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। आपको elevated level of the cholesterol, cholesterol बढ़ सकता है, पुअर कंसंट्रेशन, वॉइस चेंज हो जाती है, थ्रॉट में आपको वॉइस थोड़ी सी हैवी रहती है, कॉन्स्टिपेशन आ जाता है, मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स आते हैं, आप थोड़े सेंसिटिव हो जाते हो, मूडी हो जाते हो, प्लस आपको ठंड ज़्यादा लगती है, JOINT PAIN आता है, स्किन ड्राई हो जाती है, हेयर फॉल होता है, डिप्रेशन आ जाता है कुछ लोगों को, मेमोरी में प्रॉब्लम होती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है, तो ये सब सिम्टम्स होंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आपको थायराइड के यदि आप पेशेंट हैं तो आपको बिल्कुल सावधान रहने की ज़रूरत है। यदि थायराइड की प्रॉब्लम को आपने मैनेज नहीं किया, मेडिसिन नहीं ली, आपने अपने कैल्शियम लेवल को मैनेज नहीं किया, विटामिन डी को मैनेज नहीं किया, तो फिर आपको JOINT PAIN का प्रॉब्लम आ सकता है। क्योंकि JOINT PAIN आ, बहुत ही आ, कहते हैं कि थायराइड वाले पेशेंट को बहुत ही सेंसिटिव पार्ट है, बहुत ही क्लोज रहती है ये समस्या कि JOINT PAIN कभी भी स्टार्ट हो जाता है, joint में इन्फ्लामेशन आ जाता है, स्टिफनेस आ जाती है, क्योंकि THYROID AND JOINT PAIN यानी आर्थराइटिस बहुत are the auto immune disease, यानी ये आपके इम्यून सिस्टम को प्रभावित करने वाली बीमारी है। इन दोनों कंडीशंस में आपका इम्यू इम्यून सिस्टम आपकी बॉडी के अगेंस्ट काम करता है, यानी आपकी बॉडी को ही आ, बीमार करता है, बॉडी को ही किल करता है, बॉडी में ही इन्फ्लामेशन पैदा करता है। यानी एक इम्यून सिस्टम है जो बाहरी लेवल से हमें प्रोटेक्ट करने के लिए है, लेकिन due to the reversible condition of the immune system in a thyroid and osteoarthritis, sorry rheumatoid arthritis, ये आपके बॉडी के अगेंस्ट काम करता है, एक सिस्टम के अगेंस्ट काम करता है, जिससे कि आपको JOINT PAIN आता है, इन्फ्लामेशन आता है। अब इसका बचाव क्या है, prevention क्या है? थायराइड की दवाई रेगुलरली लें, सुबह खाली पेट, और टैबलेट लेने के बाद एक घंटे तक कुछ ना खाएं। टाइमली चेकअप कराएं अपने थायराइड लेवल के साथ साथ vitamin D, calcium and plus vitamin B twelve, इनका लेवल भी कंट्रोल रखें, मैनेज रखें। मॉर्निंग में एक्सरसाइज ज़रूर करें, वॉक करें यदि और कुछ नहीं कर सकते हैं, और स्ट्रेचिंग और joints का movement is a very helpful, very very good exercise for the thyroid patient और the arthritis patient. After that गर्म पानी पिएं। जितने भी कार्ब्स वाले फूड हैं, बहुत ज़्यादा कार्ब्स वाले फूड और बहुत ज़्यादा एल्कलाइन फूड का सेवन ना करें। <coughs> अच्छी क्वालिटी का कैल्शियम, आयरन, फॉलेट लें। अपने खाने में चीनी की जगह गुड़ खाएं, और प्रोटीन के लिए आप बेसन का चीला है, दाल का चीला है, एग आप खा सकते हैं, प्लस आप बॉइल्ड उबले हुए चने खा सकते हैं, अखरोट बादाम भी आप ऐड कर सकते हैं। तो good quality calcium and the protein is a very good health for the thyroid and the arthritis patient. Along with that the stretching exercise of the joint plus walking, तो ये आपको काफ़ी हद तक मदद कर सकती है और ये एक prevention के साथ साथ एक बहुत अच्छा मैनेजमेंट होगा। यदि आपको थायराइड हुआ है तो आप उसको बेटर कंट्रोल कर पाएंगे, और यदि आपको थायराइड नहीं है तो आप कम्प्लीटली JOINT PAIN और थायराइड की प्रॉब्लम को प्रिवेंट कर पाएंगे और शायद रोक पाएंगे। तो ये एक डाइट प्लान रहेगा along with a good exercise, plus आप मेडिटेशन करें, अच्छी नींद लें और पॉजिटिव रहें। Thank you very much and take care yourself.